नमस्कार, मैं हूँ नरेश वत्स और मेरे साथ मेरा पति सलमान खान के निर्देशक राज उपाध्याय हैं, उनसे बात करते हैं। राज जी, आपका जो ये नाटक देखा मेरा पति सलमान खान, ये आज की संस्कृति पर, दिखावे की संस्कृति पर कहते हैं कि कोई चीज़ हो ना हो तो चलेगा, लेकिन ना होने का भ्रम बड़ा खतरनाक होता है। ये जो सलमान खान पति होने का जो भ्रम है, इसको कैसे विचार आया, कैसे इसका मंचन किया?
एक्चुअली क्या है कि अगर बहुत ही गहराई से आज के सामाजिक ताने बाने को देखें तो एक रियलिस्टिक लाइफ है जिसमें शांति भी हो सकती है, अपना सेल्फ मैनेजमेंट भी हो सकता है। और ये पर्सनल लेवल की बात है कि कोई अपनी ग्रीड को, अपनी लिविंग स्टैंडर्ड को या अपनी ज़रूरतों को किस तरीके से मैनेज करता है। तो आज के सोसाइटी में जैसा बात कर रहे हैं कि आजकल मैक्सिमम यानी में 90 परसेंट लोग मीडियोकर लोग या बहुत रिच क्लास के लोग, ये दिखावे का एक बहुत भयंकर प्रेशर बन चुका है। एक तो हमारी ज़िंदगी में जो दैनिक ज़रूरतें हैं जिसको लेकर हम जद्दोजहद करते हैं वो तो है ही, इसके अलावा जो दिखावे का है कि मेरे पास बेहतर कपड़े हैं, मेरे पास बेहतर गाड़ी है, मेरे पास बेहतर घर है, उनसे बेहतर है, हालांकि उस पर कोई नहीं ध्यान देने वाला, लेकिन हमारे दिमाग में, हमारी पर्सनालिटी में, हमारी सोच में पता नहीं कैसे ये मॉन्स्टर घुस जाता है और उस प्रेशर से हम बाहर नहीं जा पाते। उसी का एक्सप्लोरेशन था ये मेरा पति सलमान खान। इसको मेरे बैचमेट ने लिखा, उमेश पांडे ने, बॉम्बे में है। तो उसका ही कह रहा यार कहीं हम इसको कैप्चर करें और ये कैप्चर करें कि आज की लेडीज़ जो उनके मन में ये भाव रहता है कि मेरा पति ऐसा हो, मेरा हस्बैंड ऐसा हो, जिससे फिल्मों से लोग प्रभावित भी होते हैं, तो कहीं ना कहीं फैंटेसाइज करते हैं और उसका, उसके चंगुल से निकल नहीं पाते। तो इस तरीके से उसको एक्सप्लोर करने की कोशिश की गई।
वो कहते भी तो हैं कि संसार प्रभाव देखता है, संत स्वभाव देखता है, लेकिन कैसे ये सामंजस्य कैसे हो कि जहां आपको दुनिया से आगे बढ़ना है, कैसे इसमें सामंजस्य हो सकता है?
देखिए, इसका मैं कोई एक जवाब दे सकता हूँ, हो सकता है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से वो अच्छा भी हो, लेकिन किसी भी जवाब के मल्टीपल डायमेंशन होते हैं। यही मैंने आपसे फिर कहा ना कि जो दिखावा है और पर्सनल जो डिसिप्लिन है या अपनी शांति के लिए, अपने आप को मैनेज करने के लिए, दोनों बहुत ही इंडिविजुअल मैटर है। ये बहुत ज़रूरी है आज के समाज में टीचिंग के थ्रू, वर्कशॉप के थ्रू या किसी और मीडियम के थ्रू उनको ये बताया जाए ताकि ये कॉन्फ्लिक्ट कम हो। ये अननेसेसरी कॉन्फ्लिक्ट है, it's never ending process, it's a never ending process, ये कभी ख़त्म नहीं होता। ये बहुत बड़ा खतरनाक चंगुल में वो है। तो ये तो वही है कि जब आदमी शांति से रैशनल होकर, लॉजिकल होकर के मैं ये क्यों कर रहा हूँ, मैं कहाँ से प्रभावित हो रहा हूँ, इससे क्या असर होने वाला है, क्या इससे मुझे खुशी मिलेगी। जैसे आपने नाटक में देखा, वो दोनों लगे रहे लगे रहे, तो झूठ कितना भी बड़ा हो जाए अंत में वो आकर गिरने ही गिरना है। ये भी जानना लोगों को जरूरत है, इसका कोई मतलब नहीं, इससे कोई फ़ायदा नहीं है। चाहे हमारे रिश्तेदार हों, चाहे हमारे दोस्त हों, चाहे समाज के और के लोग, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो क्यों अननेसेसरी बर्डन लेना। लेकिन ये सोच डेवलप हो तब ना, ये बहुत बड़ी बात है।
राज उपाध्याय की यात्रा नाटककार के रूप में कैसे शुरू हुई?
देखिए भाई, मैं तो स्कूल टाइम में हमने, मेरे एक टीचर हुआ करते थे, now he is no more, हमारे टीचर थे त्रिपाठी जी। मैं क्लास एट्थ में था, उन्होंने मुझे प्ले कराया था एकांकी राम कुमार वर्मा की, उसमें था पन्ना ध्याय का त्याग, शायद आप लोगों ने पढ़ी हो, तो उसमें <laughs> उन्होंने अख्तर खां बनाया था। तो वहाँ से मुझे एक मैजिक मिला कि हम पब्लिक में जा करके, और मैं गया वहाँ वो लाइन भी भूल गया, स्टेज पर गया और उन्होंने कहा कि पृथ्वीराज को नहीं, ये हाँ पृथ्वीराज की आंखें, राइट, तो पृथ्वीराज की आंखें, तो उसमें एक लाइन थी कि आज पृथ्वीराज की आंखों में क्या पड़ेगा। मुझे रिहर्सल में कराई गई कि नमक और मिर्च। <laughs> जब मैं स्टेज पर गया हमने कहा नींबू और मिर्च, तो वहाँ क्लैप मिलने लगी। तो वहाँ से लगा ये तो बहुत मैजिक है स्टेज पर आना, कुछ क्रिएट करना, समझना। तो बचपन से वहाँ शुरुआत हुई, फिर हमने ट्रेनिंग ली, फिर मैं इलाहाबाद यूनिवर्सिटी गया, वहाँ से फिलोसफी में, दर्शन शास्त्र में मैंने ग्रेजुएशन कंप्लीट की। फिर मेरे मन में भा-, भाव आया कि मैं सिविल की तैयारी कर रहा था कि लाओ कुछ लॉजिकल, कुछ प्रोडक्टिव करें। तो <clears throat> वहाँ से आए थिएटर किया जाए। फिर हमारा मतलब हमें लगा कि उसकी प्रोफेशनल ट्रेनिंग हो तो ज़्यादा बेहतर है, एक सपोर्ट मिलेगा। और फिर मेरा भारतेंदु नाट्य अकेडमी लखनऊ में मेरा सिलेक्शन हुआ, हमें वहाँ से स्कॉलरशिप मिली। ऑल ओवर इंडिया से उसमें 10 लोग लिए जाते थे, तो फिफ्थ रैंक में हमारा भी सिलेक्शन हुआ। उसमें कीर्ति जैन थी एनएसडी के डायरेक्टर, और ये थे Bansi Kaul ji, now he is no more. बड़े दिग्गज लोग पैनल में थे, उन्होंने मुझे सेलेक्ट किया। तो मुझे लगा कि ये मेरी दूसरी बर्थ हुई जहाँ पर मुझे समझने को मिला थिएटर के डिफरेंट एस्पेक्ट। तो इस तरीके से मेरी जर्नी हुई। फिर यहाँ मैं दिल्ली आया, दिल्ली में कई जगहों और भी हमने काम की, फ्रीलांसिंग की। फिर मैं am heading theatre department modern school Barakhamba road, फिर वहाँ रहा। फिर दिल्ली गवर्नमेंट के उसमें था, गवर्निंग काउंसिल में भी था। और फिर हमने कॉमर्शियल थिएटर करने की कोशिश की, तो हमने असरानी को लिया, उनके साथ हमने कॉमेडी प्ले किया। फिर टॉम अल्टर को लेकर हमने किया। कुछ नए बहुत बड़े स्टार हैं इसमें, सुमित गुलाटी, प्रणव सचदेव, उनको भी लेकर हमने काम किया। और एक ये देखिए कितने सीनियर एक्टर हैं, जिसमें आप कहोगे 20 साल से लेकर 80-85 साल के लोग हैं, तो उनके साथ भी हमने काम किया। तो इस तरह से ये जर्नी है। अभी हाल में हमने एक प्ले किया था नेताजी इसका सुभाष चंद्र बोस, उसमें हमने एक्सप्लोर किया कि कैसे Subhash Chandra Bose ji in as a parent Hindustan को आज़ाद कराने के लिए कितने स्ट्रॉन्ग लीडरशिप थी, जिस तरीके से उन्होंने कहा, उस पर ही हमने काम किया, यहाँ श्री राम सेंटर में हुआ। तो इस तरह से जर्नी लगी हुई है। मेरा ग्रुप भी है थेस्पियन, उससे भी काम करता हूँ। जी जी।
चलिए, तो ये राज उपाध्याय की यात्रा लगातार जारी है और संदेश सीधा है कि सहज होना, सरल होना ही जीवन की सबसे बड़ी प्राथमिकता है। तो अपनी सहजता को छोड़िएगा मत और कभी भी अपना पति सलमान खान की तरह बनाने की कोशिश मत कीजिएगा। यही संदेश ये नाटक दे रहा है। तो मुझे दीजिए अनुमति और आप बने रहें ब्रॉडकास्ट मंत्रा के साथ।